Hello friends, good morning और एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने DainikStudyPoint YouTube channel में। और देखिए आज एक बार फिर आपके लिए एक वीडियो लेकर आए हैं और इस वीडियो में ना देखिए इसमें हरियाणा पंचायत ऑफिसर 2017 का पेपर रहेगा। इसमें जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो मिलेंगे। देखिए फ्रेंड्स, अगर आप हरियाणा के ग्राम सचिव, htet या फिर फीमेल सुपरवाइजर के एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप इस वीडियो को अवश्य देखना, क्योंकि इसमें ना ऐसे क्वेश्चन हैं जो आने वाले सभी एग्जाम के लिए उपयोगी है। तो देखिए वीडियो को लास्ट क्वेश्चन तक देखना और इसे लाइक करना, शेयर भी कर देना। और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को Subscribe कर लेना और बेल आइकन के बटन को दबा लेना ताकि हम कोई भी वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक आता रहे। तो देखिए फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हरियाणा पंचायत ऑफिसर 2017 ये पेपर रहेगा, तो आप अपनी तैयारी देखना आप इनमें से कितने सही कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। तो देखिए पहला क्वेश्चन है, हरियाणा में पनघट से संबंधित गीतों में किस रस की प्रधानता रहती है? तो देखिए हरियाणा में पनघट से संबंधित गीतों में ये रहती है श्रृंगार रस की प्रधानता। इसमें ऑप्शन बी सही है। और देखिए अगर ये पूछा जाए कि रस कितने होते हैं तो ये नौ रस होते हैं, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, स्वामी दयानंद सरस्वती के आध्यात्मिक गुरु कौन थे? तो देखिए स्वामी दयानंद सरस्वती है इसके आध्यात्मिक गुरु, ये थे स्वामी विरजानंद। इसमें ऑप्शन ए सही है। और देखिए अगर ये पूछा जाए स्वामी दयानंद सरस्वती का जन्म कब हुआ, तो ये हुआ बारह फरवरी अठारह सौ सत्तावन को, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और देखिए अठारह सौ पिचहत्तर में इन्होंने आर्य समाज की स्थापना की थी, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में असहयोग आंदोलन किस वर्ष प्रारंभ हुआ? तो देखिए हरियाणा में असहयोग आंदोलन ये हुआ उन्नीस सौ बीस में। इसमें ऑप्शन सी सही है। अगला क्वेश्चन है, सबसे लंबा ऊपरी मार्गी पुल किस नगर में है? तो देखिए इसमें देखना है कि सबसे लंबा ऊपर मार्गी पुल ये किस नगर में है, तो ये पुल है पानीपत में। इसमें ऑप्शन डी सही है। अगला क्वेश्चन है, सबसे अधिक संस्कृत विद्वानों का निर्माण करने वाला शेखावटी ब्रह्मचर्य आश्रम किस जिले में है? तो देखिए सबसे अधिक संस्कृत विद्वानों का निर्माण करने वाला शेखावटी ब्रह्मचर्य आश्रम, ये आश्रम है भिवानी में। इसमें ऑप्शन बी सही है। और देखिए ये क्वेश्चन कल मैंने कम्युनिटी में डाला तो उसमें ना सिक्सटी फाइव परसेंट सभी गलत आंसर दे रहे हैं, तो इसका ना सही आंसर भिवानी आएगा। अगला क्वेश्चन है, कुरुक्षेत्र के किस मंदिर की दीवारों पर भगवत गीता के सभी श्लोक लिखे हुए हैं?
तो देखिए कुरुक्षेत्र में कौन सा ऐसा मंदिर है जिसकी दीवारों पर भगवत गीता के सभी श्लोक लिखे हुए हैं? तो वह मंदिर है बिड़ला मंदिर। इसमें ऑप्शन डी सही है। और देखिए इसकी स्थापना जुगल किशोर के द्वारा करवाई गई, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और इसकी स्थापना हुई 1955 में, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा स्थान हड़प्पा संस्कृति का स्थान नहीं है? तो देखिए कौन सा ऐसा स्थान है जो हड़प्पा संस्कृति का नहीं है? तो वह स्थान है फरीदाबाद। इसमें ऑप्शन बी सही है। देखिए राखीगढ़ी, बनावली और दौलतपुर ये तीनों ही स्थान हड़प्पा संस्कृति के हैं, लेकिन फरीदाबाद नहीं है, तो ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, माधोगढ़ का प्राचीन किला किस जिले में है? तो देखिए माधोगढ़ का प्राचीन किला है ये है महेंद्रगढ़ में। इसमें ऑप्शन डी सही है। अगला क्वेश्चन है, विवाह में नीम भराई किस अवसर पर होती है? तो देखिए ये होती है द्वार पर दूल्हे के आगमन के समय। इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, मारकंडा नदी प्रमुख रूप से किस जिले में बहती है? तो देखिए मारकंडा नदी है ये प्रमुख रूप से ये बहती है कुरुक्षेत्र में। इसमें ऑप्शन सी सही है। और देखिए मारकंडा जो नदी है इसका उद्गम स्थल ये हिमाचल प्रदेश से होता है और वहाँ पर धरतीधर नामक पहाड़ियाँ हैं, वहाँ से इनका उद्गम होता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, अकबर और हेमचंद्र के मध्य पानीपत का द्वितीय युद्ध कब हुआ? तो देखिए अकबर और हेमचंद्र के मध्य पानीपत का दूसरा युद्ध ये हुआ 1556 में। इसमें ऑप्शन सी सही है। और देखिए अगर तारीख भी पूछा जाए तो 5 नवंबर आएगा, ये भी आपको ध्यान रखना है। 5 नवंबर 1556 को ये युद्ध हुआ। और अगर पहला पूछा जाए तो ये 1526 को हुआ, और अगर तीसरा पूछा जाए तो वह 1761 में हुआ, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, बालमुकुंद गुप्त का किस क्षेत्र में योगदान रहा? तो देखिए बालमुकुंद गुप्त है, इसका किस क्षेत्र में योगदान रहा? तो ये रहा उपरोक्त सभी में। इसमें ऑप्शन डी सही है। देखिए बालमुकुंद गुप्त की एक रचना है शिवशंभू के चिट्ठे, वह भी आपको ध्यान रखनी है, ये काफ़ी बार पूछी जाती है। अगला क्वेश्चन है, नारनौल के क्षेत्र में सतनामी सैनिकों ने किस मुगल सम्राट की सेना से भयंकर युद्ध किया? तो देखिए नारनौल क्षेत्र में सतनामी सैनिकों ने ये भयंकर युद्ध किया औरंगजेब के साथ। इसमें ऑप्शन ए सही है। और देखिए ये युद्ध हुआ 1672 में, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, बीबीपुर झील व नजफगढ़ झील किस प्रकार के प्राकृतिक क्षेत्र में स्थित है?
तो देखिए बीबीपुर झील है और नजफगढ़ झील ये किस प्रकार के प्राकृतिक क्षेत्र में है? तो ये है मैदानी क्षेत्र में। इसमें ऑप्शन सी सही है। अगला क्वेश्चन है, प्रथम विश्व युद्ध में सैनिकों की सबसे अधिक भर्ती किस जिले में हुई? देखिए ये सभी क्वेश्चन है जो पंचायत ऑफिसर का पेपर हुआ था 2017 में, वहाँ से लिए गए हैं। तो देखिए सबसे अधिक सैनिक भर्ती हुए ये हुए रोहतक से, इसमें ऑप्शन बी सही है। और देखिए ये हुए बाईस हज़ार एक सौ चौवालीस सैनिक अकेले रोहतक से भर्ती हुए। और अगर ये पूछा जाए प्रथम विश्व युद्ध हुआ कब, तो ये 1918 में हुआ, नहीं सॉरी 1914 से और 1918 तक चला था, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और अगर दूसरा पूछा जाए तो वह हुआ उन्नीस सौ उनतालीस से 1945 तक। अगला क्वेश्चन है, शंकर जादूगर की जन्म स्थली कहाँ है? तो देखिए शंकर जादूगर है, इसकी जन्म स्थली ये है ऐलनाबाद से, इसमें ऑप्शन ए सही है। और देखिए ऐलनाबाद ये है सिरसा डिस्ट्रिक्ट में, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और ये अगर ये पूछा जाए इनका जन्म कब हुआ, तो ये हुआ 1950 में, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, गुड़गांव को किस आचार्य से संबंधित माना जाता है? तो देखिए ये माना जाता है द्रोणाचार्य से, इसमें ऑप्शन डी सही है। और देखिए वर्तमान में गुड़गांव का नाम गुरुग्राम है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, उदय भानु हंस की लिपिक प्रिय लिपिक विधा कौन सी है? तो देखिए उदय भानु हंस है, इसकी प्रिय लिपिक विधा कौन सी है ये देखना है। तो ये है काव्य लेखन, इसमें ऑप्शन सी सही है। और देखिए उदय भानु हंस ये हरियाणा के राजकवि भी हैं, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और इसको रुबाई सम्राट के नाम से भी जाना जाता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। हरियाणा के रुबाई सम्राट, हरियाणा के राजकवि। और इसका जो प्रिय लिपिक विधा है ये है काव्य लेखन। अगला क्वेश्चन है, डॉक्टर सलीम अली एक जाने माने डैश है। तो देखिए डॉक्टर सलीम अली हैं, ये एक जाने माने पक्षी विज्ञानी है, इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, और देखिए इसको ना भारत का बर्डमैन भी कहा जाता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, धार्मिक व ऐतिहासिक स्थल कोल किस जिले के अंतर्गत आते हैं? तो देखिए ये कोल आते हैं कैथल के अंतर्गत, इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, पुरातत्व से संबंधित मिताथल स्थल किस जिले के अंतर्गत आता है?
तो देखिए मिताथल है, ये आता है भिवानी के अंतर्गत, इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, अजय रात्रा का संबंध किस खेल से है? तो देखिए अजय रात्रा है, इसका संबंध है क्रिकेट से, इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, खरीफ की फसल किस मास में बोई जाती है? तो देखिए खरीफ की फसल है ये बोई जाती है सावन भादों में, इसमें ऑप्शन सी सही है। और देखिए सावन भादो है, इसको ना जून जुलाई कहा जाता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और ये फसल नवंबर दिसंबर में काट ली जाती है। और खरीफ की फसल है धान, तिलहन और गन्ना, ये सभी खरीफ की फसलें हैं, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, महाभारत कालीन भीमेश्वरी मंदिर किस स्थान पर है? तो देखिए महाभारत कालीन भीमेश्वरी देवी मंदिर है, ये मंदिर है बेरी में, इसमें ऑप्शन सी सही है। और देखिए बेरी है झज्जर में, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, पेहवा तीर्थ स्थल किस जिले के अंतर्गत आता है? तो देखिए ऑप्शन ए है कुरुक्षेत्र, बी है भिवानी, सी है अंबाला, डी है झज्जर। तो देखिए फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। ओके, और देखिए दूसरा क्वेश्चन है, औद्योगिक क्षेत्र उद्योग विहार किस नगर में है? तो देखिए ऑप्शन ए है कुरुक्षेत्र, बी है भिवानी, सी है गुरुग्राम, डी है झज्जर। तो इस क्वेश्चन का आंसर भी आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है और इन दोनों क्वेश्चन के आंसर आपको एक ही कमेंट में करने हैं और आपका स्कोर कितना हुआ ये भी टाइप कर देना। तो देखिए फ्रेंड्स ये थी आज की हमारी वीडियो। ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना, शेयर भी कर देना और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को Subscribe कर लेना और बेल आइकन के बटन को दबा लेना ताकि हम कोई भी वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक आता रहे। Thank you.